माय स्पार्कल कैसे हो आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। So I am MS educator and your loving Didu. Welcome to all of you in your channel Brilliant Classes. So guys, आज हम पढ़ने वाले हैं क्लास ट्वेल्थ मैथ्स के चैप्टर नंबर टेन vector algebra की एक्सरसाइज 10.3 का इंट्रोडक्शन। तो एक्सरसाइज 10.3 का पहले हम इंट्रोडक्शन देखेंगे एंड उसके बाद में हम जो है एक्सरसाइजेस के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। तो फर्स्ट जो टॉपिक आता है हमारे पास वो है डॉट प्रोडक्ट और scalar product of a vector. तो डॉट प्रोडक्ट और स्केलर प्रोडक्ट ऑफ वेक्टर क्या होता है पहले ये समझ लेते हैं। तो इससे पहले मैं जो है दो वेक्टर्स ले लेती हूँ। ये मैंने ले लिया, क्या है ये ए वेक्टर है, ठीक है भाई, ये मैंने ले लिया ए वेक्टर और एक और मैंने दूसरा वेक्टर लिया जिसको मैंने बोल दिया कि ये क्या है बी वेक्टर है, और इन दोनों के बीच में जो एंगल है वो क्या है थीटा है, ठीक है। तो डॉट प्रोडक्ट क्या होगा इनका, डॉट प्रोडक्ट होगा A vector dot B vector is equal to हो जाएगा magnitude of A vector magnitude of B vector into में कोस थीटा। तो ये होता है हमारा डॉट प्रोडक्ट का फॉर्मूला और यही चीज हमें याद करनी है, यही जो है हमारे क्वेश्चंस के अंदर आएगी, ठीक है। सो डॉट प्रोडक्ट और स्केलर प्रोडक्ट ऑफ वेक्टर क्या होता है, A vector dot B vector is equal to magnitude of A vector magnitude of B vector into में कोस थीटा। अब इसकी कुछ प्रॉपर्टीज होती हैं जो कि हमें पढ़नी जरूरी है, तो उनको पढ़ लेते हैं पहले। तो properties of a dot product, इसमें फर्स्ट प्रॉपर्टी आती है कि जो A vector dot B vector होता है ये क्या है, स्केलर है। A vector dot B vector are a scalar. अब स्केलर का क्या मतलब हुआ, देखो जब हम A vector dot B vector करते हैं तो यहाँ पर मैग्नीट्यूड ऑफ ए वेक्टर है, तो अगर हम किसी का मैग्नीट्यूड निकालेंगे तो वो एक नंबर आएगा, मैग्नीट्यूड ऑफ बी वेक्टर ये भी एक नंबर होगा, और कोस थीटा भी क्या होगा, एक नंबर होगा, एंगल है ना कोस थीटा, तो ये भी तो एक नंबर होगा। तो इन दोनों का, तीनों का जो मल्टीप्लीकेशन होगा वो हमें क्या मिलेगा, एक नंबर मिलेगा। तो इसका मतलब क्या है, A A vector dot B vector क्या है, एक स्केलर है, एक नंबर है, ठीक है। अब जो हमारा सेकेंड प्रॉपर्टी आती है वो है A vector dot B vector is equal to B vector dot A vector. ये होता है भाई कम्यूटेटिव लॉ। अब कम्यूटेटिव लॉ क्या बोल रहा है ये कि जो हम ये जो हमारा डॉट प्रोडक्ट होता है ये क्या करता है, कम्यूटेटिव लॉ को फॉलो करता है। मतलब अगर आप A vector dot B vector कर लो या फिर चाहे आप B vector dot A vector कर लो, तुम्हारा जो आंसर है वो सेम आने वाला है, ठीक है। और जो हमारा थर्ड प्रॉपर्टी है वो है A vector dot B vector dot C vector is equal to A vector dot B vector in dot C vector. तो ये है हमारी एसोसिएटिव प्रॉपर्टी, ठीक है। तो ये एसोसिएटिव लॉ को भी फॉलो करता है। फोर्थ प्रॉपर्टी है हमारे पास A vector dot B vector plus C vector is equal to A vector dot B vector plus A vector dot C vector. ये क्या है, डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ। ये क्या है हमारा डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ। तो जो हमारा डॉट प्रोडक्ट है ये डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ को भी फॉलो करता है। अब जो है फिफ्थ प्रॉपर्टी आती है I cap into I cap sorry i cap dot i cap is equal to j cap dot j cap is equal to k cap dot k cap ये तीनों क्या होते हैं? इक्वल होते हैं वन के। तीनों का अगर हम डॉट प्रोडक्ट निकालें तो ये क्या होगा? इक्वल आएगा वन के। अब वन के इक्वल कैसे आ रहा है? मैं तुम्हें यहाँ पे समझा देती हूँ। अगर तुम i cap into i cap करो i cap dot i cap करो तो देखो इसका फॉर्मूला क्या होता है? A vector dot B vector तो यहाँ पर दोनों ही क्या है? ए और बी की वैल्यू क्या है? आई है। तो A vector dot B vector is equal to होता है मैग्नीट्यूड ऑफ़ ए वेक्टर तो मैग्नीट्यूड ऑफ़ आई क्या हो जाएगा? मैग्नीट्यूड ऑफ़ आई कैसे निकालेंगे? पहले हम रूट का साइन लगाएँगे। आई के साथ में जो कोफिशियंट होगा सॉरी जो नंबर होगा हमारे पास, उसका क्या कर देंगे हम स्क्वायर कर देंगे। तो आई के साथ मल्टीप्लाई में है वन तो वन का स्क्वायर क्या हो जाएगा? वन ही होगा। और रूट वन को हम क्या लिख सकते हैं? वन लिख सकते हैं। ऐसे ही दूसरे वाले आई का भी क्या होगा? वन ही होगा। तो यहाँ पर आ जाएगा वन इंटू वन इंटू लिख रही हूँ मैं यहाँ पे वन इंटू वन और कोस थीटा। अब देखो, ये भी आई है मेरे पास और यही आई है मतलब ये आई है, इसको अगर हम आई माने और हम आई इंटू आई करें तो इन दोनों, अगर हमने क्या बोला था कि अगर कोई भी पॉइंट जो है, अगर कोई भी पॉइंट है एक ही लाइन के ऊपर है, अगर दो पॉइंट्स एक ही लाइन के ऊपर है तो उनके बीच का जो एंगल होगा वो क्या होगा? ज़ीरो होगा। तो यहाँ पर जो कोस ज़ीरो हो जाएगा, है ना? थीटा क्या आ जाएगा? थीटा की वैल्यू हो जाएगी ज़ीरो तो यहाँ पर कोस ज़ीरो हो जाएगा। तो कोस ज़ीरो की वैल्यू होती है वन तो यहाँ पर आ जाएगा मल्टीप्लाई में वन। तो अगर हम इस फॉर्मूले के अंदर पुट करें तो वन इंटू वन तो ये क्या हो जाएगा? इक्वल टू वन हो जाएगा। आई इंटू आई क्या आ गया? इक्वल आ गया मेरे वन के, है ना? और ऐसे अगर हम जे इंटू जे करेंगे तो वो भी क्या आएगा? इक्वल आएगा वन के और के इंटू के भी क्या आएगा? इक्वल आएगा वन के। सिक्स है हमारे पास, अगर हम आई इंटू जे कर दें और जे इंटू के कर दें और के इंटू आई कर दें तो ये इक्वल आ जाएगा ज़ीरो के, ठीक है? क्योंकि इनके बीच में जो एंगल बन जाएगा, जैसे कि ये आई है और ये जे है तो आई और जे के बीच में जो एंगल होगा वो क्या हो जाएगा? 90 डिग्री हो जाएगा और कोस 90 की वैल्यू होती है ज़ीरो। तो मैग्नीट्यूड जो मर्ज़ी आए कोस 90 की वैल्यू तो ज़ीरो हो गई। ज़ीरो को जब इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा? ज़ीरो आ जाएगा। तो मैंने वही बोला है कि अगर आप आई इंटू जे करो जे इंटू के करो मतलब जे डॉट के करो या के डॉट आई करो, इसकी वैल्यू आ जाती है ज़ीरो। अब हमारे पास सेवेंथ प्रॉपर्टी है। If A vector and B vector are perpendicular, अगर हमारा ए वेक्टर और बी वेक्टर परपेंडिकुलर वेक्टर है then A vector dot B vector is equal to zero. अगर हमारा A vector dot A vector और बी वेक्टर क्या है? परपेंडिकुलर वेक्टर है, मतलब उनके बीच में जो एंगल है वो 90 डिग्री है, तो A vector dot B vector क्या हो जाएगा? ज़ीरो हो जाएगा। अभी मैंने इसी के केस में तो आपको बोला था जे डॉट के के और I dot के जे के केस में कि अगर हम A vector dot B vector करें, अगर यहाँ पर जो है थीटा की वैल्यू है 90 डिग्री, थीटा है ना परपेंडिकुलर, मतलब थीटा की वैल्यू 90 डिग्री है, तो कोस 90 की वैल्यू क्या होती है? ज़ीरो होती है। तो ज़ीरो को जब हम इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो ज़ीरो आएगा। तो A vector dot B vector अगर परपेंडिकुलर है तो उसकी वैल्यू क्या आएगी? ज़ीरो आएगी, ठीक है। ये हमारी थी एट्थ प्रॉपर्टी। अब हम देखेंगे नाइन्थ प्रॉपर्टी, सॉरी ये सेवन्थ थी, अब हम देखेंगे एट्थ वाली।
तो एट्थ प्रॉपर्टी हमारी है कि अगर हम A vector dot A vector करें A vector dot A vector करें तो इसको हम क्या लिख सकते हैं? मैग्नीट्यूड ऑफ़ ए vector का स्क्वायर इसको हम A vector dot A vector को मैग्नीट्यूड ऑफ़ ए vector का स्क्वायर भी लिख सकते हैं। अब इसके बाद में हमारी जो नाइन्थ प्रॉपर्टी है वो है कोस थीटा अब कोस थीटा की वैल्यू अगर हम यहाँ से निकालें, देखो यहाँ से अगर मैं कोस थीटा की वैल्यू निकालूं तो देखो यहाँ पर ये दोनों मल्टीप्लाई में है ना, ये दोनों मैग्नीट्यूड यहाँ पर मल्टीप्लाई में है। तो अगर ये मल्टीप्लाई में है तो इक्वल के दूसरी साइड जाके डिवाइड में हो जाएँगे मतलब A magnitude of A vector और मैग्नीट्यूड ऑफ़ बी vector क्या हो जाएगा, इन दोनों के डिवाइड में हो जाएगा। तो मैं यहाँ पे लिख के देती हूँ तो ये कैसे बनेगा हमारे पास, कोस थीटा की वैल्यू आ जाएगी A vector dot B vector upon में magnitude of A vector magnitude of B vector ठीक है? तो ये हो जाएगा हमारा कोस थीटा का फॉर्मूला और ये तुम्हें याद रखना है, ठीक है? अब जो हमारी टेंथ प्रॉपर्टी है, वो है इफ़ थीटा इज़ ज़ीरो अगर थीटा की वैल्यू क्या हो? ज़ीरो हो तो A vector dot B vector क्या होता है? इक्वल होता है मैग्नीट्यूड ऑफ़ ए vector और मैग्नीट्यूड ऑफ़ बी vector के। अगर थीटा की वैल्यू ज़ीरो हो तो कोस ज़ीरो कोस ज़ीरो की वैल्यू वन होती है ना तो कोस ज़ीरो की वैल्यू वन तो वन को जब हम इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो यही तो आएगा तो हमारा A vector dot B vector क्या हो जाएगा? Magnitude of A vector magnitude of B vector तो ये हमारी टेंथ प्रॉपर्टी भी कंप्लीट हो गई। अब अगर थीटा की वैल्यू हो भाई 180 if theta is equal to हो 180 तो कोस 180 की वैल्यू होती है माइनस वन तो जब हम कोस 180 की वैल्यू माइनस वन पुट करेंगे तो अगर हम इस फॉर्मूला को देखें, अगर मैं यहाँ पर माइनस वन पुट कर दूँ कोस वन एटी की जगह पर मैं माइनस वन लिख दूँ तो माइनस वन इंटू ये क्या हो जाएगा? माइनस का हो जाएगा ये टर्म भी। तो हमारे पास जो आंसर आएगा मतलब A vector dot B vector आएगा, वो क्या आएगा? माइनस का ए सॉरी मैग्नीट्यूड माइनस का magnitude of A vector into में मैग्नीट्यूड ऑफ़ बी vector तो यहाँ पर जो डॉट प्रोडक्ट थी, उसकी जो जितनी भी प्रॉपर्टीज़ थी, वो हमने पढ़ ली हैं। इसके अंदर सिर्फ़ इलेवन प्रॉपर्टीज़ थी और वो हमने कंप्लीट कर ली हैं। अब इसके बाद में हम जो नेक्स्ट टॉपिक देखेंगे, वो देखेंगे projection of a vector projection of a vector on a line अब हम क्या देखेंगे? जो नेक्स्ट टॉपिक है हमारा वो है projection of a vector on a line अब इसका क्या मतलब हुआ? तो पहले तो जो है मैं तुम्हें एक वेक्टर लेके देती हूँ। एक वेक्टर लिख के देती हूँ। तो ये मैंने मान लिया कि ये क्या है? एक लाइन है, ठीक है? ये लाइन है और ये हमने ले लिया एक वेक्टर और ये है ए वेक्टर ठीक है? इन दोनों के बीच में एंगल था थीटा इसको मान लो ए और इसको मान लो बी ए बी vector क्या है? ए vector है, ठीक है? तो यहाँ से जो है बीम ऑफ़ लाइट आ रही है, ये ऐसे ऐसे कुछ लाइट्स जो है यहाँ पर आ रही है। तो हमें सिंपली प्रोजेक्शन का मतलब क्या होता है? प्रोजेक्शन का मतलब होता है कि जो ये वेक्टर है, ये इस लाइन के ऊपर कहाँ पर इमेज बना रहा है, इस लाइन के ऊपर कैसी इमेज बना रहा है, वही होता है प्रोजेक्शन। मतलब प्रोजेक्शन का मतलब क्या हुआ? इमेज। ये जो वेक्टर है, ये लाइन के ऊपर इमेज बना रहा है, वो कैसी बन रही है, वही हमें निकालना है, ठीक है?
तो इसको तुम ज्वाइन कर दो और इस लेंथ को हम, इस पॉइंट को हम ले लेंगे कि ये क्या है, सी पॉइंट है, ठीक है। तो अब मैं क्या करूँगी, अगर मैं इस ट्राइंगल में देखूँ, इन ट्राइंगल ए बी सी, अगर हम इस ट्राइंगल में देखें और इस ट्राइंगल में देखें क्या करो यार, देखना है नहीं है, कॉस थीटा की वैल्यू निकालनी है, ठीक है। तो कॉस थीटा की वैल्यू अगर हम निकालें तो cos theta is equal to क्या होता है, बेस अपॉन हाइपोटेनियस। अब मुझे बताओ यहाँ पे बेस क्या है, बेस ए सी है और हाइपोटेनियस क्या है, सबसे लंबी वाली साइड ए बी, हाइपोटेनियस हो गया ए बी और बेस हो गया हमारा ए सी, तो ए सी अपॉन ए बी, ठीक है। अब ए सी की वैल्यू तो ए सी है, ए सी को तो भाई हम ए सी लिखेंगे। अब ए बी को क्या लिख सकते हैं, ए बी को हम लिख सकते हैं A vector, magnitude of A vector. अब तुम बोलोगे, बोलोगे कि दीदो आपने मैग्नीट्यूड ऑफ ए vector क्यों लिखा, आपने ए vector क्यों नहीं लिखा, यहाँ पे तो आप बोल रहे हो कि ए बी जो है ए vector है, फिर आपने magnitude of A B A vector क्यों लिखा। तो ये मैंने इसलिए लिखा कि अगर हम यहाँ पे निकालते हैं, अगर हम यहाँ पे ए बी vector लिखते हैं, अगर मैं यहाँ पे ए बी vector लिखती ए बी की जगह पे, तब मैं यहाँ पर ए vector लिख सकती थी, लेकिन मैंने यहाँ पे लिखा ए बी, तो अगर मैंने ए बी लिखा है तो मुझे मैग्नीट्यूड ऑफ ए vector लिखना पड़ेगा। अब दी इसका क्या फंडा है, अभी हमें तो समझ में नहीं आया। तो देखो ए बी vector मतलब इसकी लेंथ है ना, ए बी vector मतलब इसको हम क्या लिख सकते हैं, ए बी vector को हम लिख सकते हैं ए vector है ना, लेकिन ए बी का मतलब है कि इसकी लेंथ, ए बी की लेंथ, तो ए बी की लेंथ क्या है, मैग्नीट्यूड ही क्या होता है, लेंथ होता है, है ना। तो ए vector का जो मैग्नीट्यूड होगा वही ए बी की लेंथ होगी। तो हमने यहाँ पे क्या लिखा है, लेंथ लिखी है। अगर मैं ए बी vector लिखती तो मैं यहाँ पर ए vector लिख सकती थी, ठीक है। आगे बात समझ में। तो देखो ए सी vector अपॉन में ए vector लिख दिया। अब मैं क्या करूँ, अगर यहाँ पे तुम ऐसे लिखो cos theta is equal to A C upon में मैग्नीट्यूड ऑफ ए vector, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ से ए सी की वैल्यू निकालूं तो ए सी की वैल्यू क्या आ जाएगी, A C is equal to इस मैग्नीट्यूड ऑफ ए vector को इस साइड भेज दूं, इधर डिवाइड में उस साइड जाके मल्टीप्लाई में हो जाएगा भाई। तो देखो यहाँ पर आ जाएगा A magnitude of A vector into में कॉस थीटा, ये आ गया मेरे पास ए सी। और मुझे क्या निकालना था, मुझे ए सी तो निकालना था। ये जो हमारा vector है इसकी जो इमेज बनेगी, इस vector की इमेज जो इस लाइन पे बनेगी वही तो थी ए सी, मैंने तुम्हें पहले नहीं बताया सॉरी। तो ए बी vector था हमारा और ये हमारी लाइन थी ए एल, है ना। तो ए बी vector की जो इमेज बनेगी इस लाइन के ऊपर उसको मैंने मान लिया कि वो क्या है, ए सी है, ठीक है। तो ए सी हमने निकालना था, वो हमने निकाल दिया कि ए सी की वैल्यू ये आ गई, है ना। अब हम क्या करेंगे, इसमें तुम लगा दो, इसमें क्या करो, कॉस थीटा की फॉर्मूला था ना कॉस थीटा का, वो फॉर्मूला लगा दो। तो कॉस थीटा का फॉर्मूला क्या था, याद है कि नहीं याद? कॉस थीटा का फॉर्मूला था A vector dot B vector upon में magnitude of A vector magnitude of B vector, यही था ना कॉस थीटा का फॉर्मूला। अब कॉस थीटा की जगह पे कॉस थीटा का फॉर्मूला लगा दो, तो A C is equal to आ जाएगा मैग्नीट्यूड ऑफ़ ए vector और यहाँ पर जो है मैं मल्टीप्लाई का साइन लगा रही हूँ, ठीक है? A vector dot B vector upon में magnitude of A vector magnitude of B vector ठीक है? तो देखो ए vector से ये वाला जो है कैंसिल हो जाएगा, ये से ये कैंसिल हो गया। अब मेरे पास क्या बचेगा? A C is equal to बचेगा मेरे पास A vector dot B vector upon में मैग्नीट्यूड ऑफ़ बी vector ठीक है? तो यही है हमारे पास जो हमारा प्रोजेक्शन हमें निकालना था, उसका फॉर्मूला यही है। ये क्या है हमारा प्रोजेक्शन का फॉर्मूला है है ना? तो यहाँ पर हम लिखेंगे नीचे projection of A vector on B vector is equal to A vector dot B vector upon में मैग्नीट्यूड ऑफ़ बी vector. अच्छा इसके भी ना दो वो होते हैं। देखो, अगर मुझे प्रोजेक्शन निकालनी है ए vector की ऑन बी vector, इसको अगर हम बी vector लें तो ए vector की प्रोजेक्शन अगर मुझे बी vector पे निकालनी है ना तो ए vector की पोजीशन अगर मैं बी vector पे निकालूँगी तो मेरे पास क्या आएगा? A vector dot B vector upon में मैग्नीट्यूड ऑफ़ बी vector, जिसके ऊपर निकालनी है उसका मैग्नीट्यूड से हम उसको डिवाइड करेंगे, ठीक है? और अगर मैं यहाँ पर प्रोजेक्शन निकालूं, projection of a B vector on a A vector निकालूं, मतलब जो बी vector है अगर उसकी इमेज में ए vector पर देखूँ तो उसका फॉर्मूला क्या होगा? उसका फॉर्मूला होगा A vector dot B vector upon में मैग्नीट्यूड ऑफ़ ए vector. मतलब जिसके ऊपर तुम्हें प्रोजेक्शन निकालनी है ना, जिसके ऊपर जो है बी vector की प्रोजेक्शन बन रही है, जिसके ऊपर भी प्रोजेक्शन बन रही है, मतलब जिसके ऊपर भी इमेज बन रही है, उससे उसके मैग्नीट्यूड से ही हम क्या कर देंगे, इसको डिवाइड कर देंगे, ठीक है। तो ये दो फॉर्मूलाज होते हैं, इसमें कंफ्यूज नहीं होना। अगर मुझे प्रोजेक्शन निकालनी है ए vector की ऑन बी vector तो ये वाला फॉर्मूला लगेगा। अगर मुझे प्रोजेक्शन निकालनी है बी vector की ऑन ए vector तो ये वाला फॉर्मूला लगेगा, ठीक है। सो 10.3 के अंदर जितना भी कॉन्सेप्ट यूज होने वाला था वो हमने इस वीडियो के अंदर कवर कर लिया है। अब जो नेक्स्ट वीडियो आएगी उसके अंदर हम एक्सरसाइज 10.3 के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। सो, अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर देना। यार तुम जो है लाइक और शेयर करने में बहुत ज़्यादा कंजूसी कर रहे हो और सब्सक्राइब नहीं कर रहे हो चैनल को, तो जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर लो ताकि जो तुम्हें है मेरी वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे और तुम जो है क्लास ट्वेल्व मैथ्स के अंदर जो प्रिपरेशन कर रहे हो उसमें तुम्हें हेल्प मिल जाए मेरे चैनल के थ्रू, ठीक है। सो, यहीं पर हम वीडियो को एंड करते हैं। वीडियो को एंड करने से पहले इस वीडियो को दो से तीन बार देख लेना ताकि तुम्हें अच्छे से जो फॉर्मुलाज मैंने तुम्हें समझाए हैं ये क्लियर हो जाए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।